Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह राजनीति विज्ञान का जो चैप्टर नंबर चार है, भारत के विदेश संबंध, जो स्वतंत्र भारत में राजनीति वाले बुक से है, इसके कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने देखे हैं और आज इसी कड़ी में मैं बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आपके सामने उपस्थित हूं, जहां से भारत की विदेश नीति की आधारशिला रखी गई। यानी जब भी भारत की विदेश नीति की बात आएगी, गुटनिरपेक्ष आंदोलन या Nehru Ki Videsh Niti की बात जरूर आएगी। इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम समझेंगे, पर उससे पहले एक बात का ध्यान रखिएगा कि magnet brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा आपको बिल्कुल निःशुल्क दी जा रही है, जिसके लिए आपको कभी किसी पेड सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपको कोई डिस्काउंट कोड या किसी तरीके के सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। आप यूपी बोर्ड से पढ़ते हो, बिहार बोर्ड से पढ़ते हो, मध्य प्रदेश बोर्ड से पढ़ते हो, सारा सिलेबस हिंदी माध्यम में आपको बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। इसी इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ शुरू करते हैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक और थोड़ा समझते हैं कि Nehru Ki Videsh Niti और गुटनिरपेक्षता का मतलब क्या था। अब देखिए, Nehru Ki Videsh Niti इस बात के लिए कही जा रही है क्योंकि जब भारत आजाद हुआ तो जो भारत के प्रधानमंत्री थे, विदेश मंत्रालय का कामकाज भी वही संभाल रहे थे। तो विदेश नीति को फ्रेम करने का या बनाने का जो जिम्मा एक तरह से था वो नेहरू के ऊपर था। अब उस समय की पूरी परिस्थिति को आप समझिए तो आप गुटनिरपेक्षता को अच्छे से समझ पाएंगे। हमने एक अलग चैप्टर में भी इसको देखा था और शीत युद्ध वाले चैप्टर में भी मैंने इसकी चर्चा की थी और कई और चैप्टर्स में इसकी बात आई है, लेकिन यहां पर गुटनिरपेक्षता को आप जरूर समझ लीजिए। देखिए, दो चार चीजों का आप ध्यान रखिए। एक तो आप वर्ड ध्यान रखिए जो बेहद जरूरी था हमारे आजादी के समय, और वो था संप्रभुता। ये दो चार वर्ड अगर आपके दिमाग में है ना, आप तुरंत समझ जाएंगे कि हमने ऐसा किया तो क्यों किया। गुटनिरपेक्ष आंदोलन क्या है ये बताना बहुत आसान है, पर उसके पूरे जड़ों को जानना भी जरूरी है। भाई दोनों गुटों से अलग रहना गुटनिरपेक्ष है, खत्म हो गया टॉपिक। लेकिन क्या रीजन थे, क्यों हमने ये फ्रेम किया और उसका क्या प्रभाव पड़ा, इस पर थोड़ा सा हम देखने का प्रयास करेंगे। संप्रभुता के साथ साथ हमारे लिए चुनौती था लोकतंत्र स्थापित रखना। फिर हमको क्या करना था, आर्थिक विकास करना था। ठीक ठीक, ये तीन महत्वपूर्ण चीजें थीं जिसने हमें यह बाध्य किया कि हम गुटनिरपेक्षता का आंदोलन चलाएंगे या गुटनिरपेक्षता वाले पूरे पार्ट को लेके चलेंगे। अब देखिए, ध्यान से समझिए, जब हमारा देश आजाद हुआ तब उस समय दुनिया में चल रहा था शीत युद्ध, जिसको आप बोलते हैं कोल्ड वॉर, जो किसके किसके बीच में था, अमेरिका, यानी इस समय पूरी दुनिया दो ध्रुव में बटी हुई थी, अमेरिका और सोवियत संघ। इस दो ध्रुवों में पूरा दुनिया बटा हुआ था।
एक पूंजीवाद की बात करता था, एक साम्यवाद की बात करता था। एक बात करता था कि सब कुछ बाजार के हाथ में होना चाहिए, एक बात करता था सब कुछ सरकार के हाथ में होना चाहिए। दोनों एक दूसरे से वैचारिक लड़ाई लड़ रहे थे, दोनों लगा दोनों सामने से कोई युद्ध नहीं लड़ रहे थे क्योंकि दोनों के बीच में शक्ति संतुलन था। दोनों खूब हथियार इकट्ठा कर रहे थे, तो कोई लड़ तो नहीं रहा था, पर खूब दुश्मनी चल रही थी। अब भारत और भारत के साथ कई एशियाई देश धीरे धीरे आजाद हो रहे थे। अब चुनौती यह थी कि या तो अभी दुनिया में दो ध्रुव बन गए, अमेरिका और सोवियत संघ, दो हिस्से बन गए। कुछ देश इनके पीछे घुस रहे थे, कुछ देश इनके पीछे जा रहे थे। अब भारत के सामने चुनौती यह थी कि हम क्या करें। अब देखिए, हम हमको बहुत सैकड़ों साल के बाद आजादी मिली थी, तो संप्रभुता हमारे लिए किसी हीरे मोती से कम नहीं थी। संप्रभुता क्या होती है? जब आप अपने निर्णय लेने के लिए खुद स्वतंत्र हो, when you are free to take your internal and external decisions, आपके ऊपर किसी का शासन न चल रहा हो, दबाव न चल रहा हो। भारत को यह था कि भाई हम ये कॉम्प्रोमाइज नहीं होने देंगे। अगर हम अमेरिका या सोवियत संघ दोनों में से किसी हिस्से में अपने जाने को अपने आप को घोषित करते हैं, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा? इनकी बात हमेशा माननी पड़ेगी, इनके रहमो करम पे चलना पड़ेगा, और हमारी संप्रभुता क्या होगी? कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। ये बोलेंगे अपने देश में हवाई अड्डा बनाओ लड़ाई के लिए, ये बोलेंगे अपने देश में ये खाद्यान्न उत्पादन करके हमें दो, ये बोलेंगे ऐसा करो, करना पड़ेगा। तो इसलिए एक तो हम इसलिए तैयार नहीं थे कि हम दोनों में से किसी गुट में जाएं। दूसरा, हमें लोकतंत्र लेके चलना था, तो अमेरिका तो लोकतंत्र का समर्थक था, सोवियत संघ नहीं था। अगर हम अमेरिका के तरफ चले जाते लोकतंत्र बचाने के लिए, तो हमें पूंजीवाद गले पड़ जाता। पूंजीवाद जिसमें बोला जाता है कि सारा बाजार मुक्त करो, अमेरिका बोलता सब बाजार मुक्त करो, कोई लाइसेंस राज मत चलाओ, प्राइवेट प्लेयर को होने दो, निजी स्वामित्व को होने दो। तो हमारी अर्थव्यवस्था जो पहले से इतनी खराब थी, पता नहीं गरीबों का कल्याण हो पाता कि नहीं, क्योंकि हमें कल्याणकारी राज्य भी बनाना था। हमें क्या करना था? हम राष्ट्र निर्माण की चुनौती में देख चुके हैं ना, नियोजित विकास में भी देख चुके हैं चैप्टर में, कल्याणकारी राज्य बनाना था जिसमें हमें सबकी चिंता करनी थी। अब एक पूंजीवादी देश में बड़ा मुश्किल था कि कल्याणकारी राज्य बन पाए, तो वो चीज सोवियत संघ वाले के साथ था। लेकिन अगर हम सोवियत संघ में आते तो ये लोकतंत्र की बात नहीं करता है, तो लोकतंत्र कॉम्प्रोमाइज होता और, और हमें आर्थिक विकास करना था, तो आर्थिक विकास में हमें दोनों महाशक्तियों की जरूरत थी। ऐसे में अगर हम किसी एक महाशक्ति के पीछे जाते तो हमारी संप्रभुता भी नहीं रह पाती, लोकतंत्र भी खतरे में पड़ता, आर्थिक विकास के लिए दोनों की मदद नहीं मिल पाती, कल्याणकारी राज्य पता नहीं बन पाता कि नहीं बन पाता, और हमेशा एक तरह से नई गुलामी के तरफ हम प्रवेश कर जाते। तो सैकड़ों साल के औपनिवेशिक गुलामी को, इंग्लैंड की गुलामी को झेलने के बाद हम किसी भी गुट में शामिल होकर ऐसी परिस्थिति पैदा नहीं होने देना चाहते थे। और यह बात बिल्कुल क्लियर थी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के भी दिमाग में कि at any cost we are not going to compromise our sovereignty, at any cost we are not going to compromise our welfare nation state, at any cost we are not going to compromise our vision for the economic development. इसलिए बेहद जरूरी है कि हम क्या करें, एक ऐसी नीति को बनाएं कि हम ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर, ठीक सीधी ऐसा काम करने का प्रयास किया।
अब देखिए हुआ क्या कि बहुत सारे अफ्रीकी देश भी तो इस, इस दौरान आजाद हुए थे और 1955 में बांडुंग में 1955 <clears throat> में बांडुंग शहर में एक एफ्रो एशियाई सम्मेलन हुआ था। एफ्रो एशियाई सम्मेलन, अफ्रीका और एशिया का सम्मेलन हुआ और इस सम्मेलन में लगभग ये बात इन सभी देशों ने, जो ये अल्प विकसित देश या नए नए आजाद हुए देश थे, एक तरह से क्लियर कर दी कि हम क्या करेंगे, हम गुट निरपेक्ष रहेंगे। मतलब हम शीत युद्ध तो चल ही रहा था, हम दोनों में से किसी ग्रुप में नहीं जाएंगे। इसके पहले 1950 के आसपास संयुक्त राष्ट्र संघ में युगोस्लाविया और प्रधानमंत्री भारत ने भी क्लियर कर दिया था कि हम दोनों गुटों में से किसी गुट में नहीं जाएंगे, हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, ठीक है। और 1961 में, ये नोट कर लीजिएगा, 1961 सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड, बेलग्रेड में औपचारिक रूप से गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना हुई, जहां और इसमें जो मुख्य रूप से कुछ महत्वपूर्ण नेता रहे, युगोस्लाविया के टीटो, बड़ा नाम है, मैं एक एक नाम आपको एक एक नाम भी ध्यान रखेंगे तो आंसर में काफी है, ठीक है। मिस्र के, इसको यहां लिख लेते हैं, एक तो ये आपने नोट कर लिया होगा आराम से। अब इसमें जो नेता शामिल रहे, इतने भी अगर आप नाम ध्यान रखें तो आपका काम चल जाएगा। युगोस्लाविया से टीटो, मिस्र से यानी कि इजिप्ट से नासिर, कर्नल नासिर, ठीक है। आ, उसके बाद इंडोनेशिया से सुकार्नो, ठीक है, और भारत से जवाहरलाल नेहरू। इसके अलावा घाना, बहुत सारे देश इसमें शामिल थे। ये चार नेताओं को आप ध्यान रखिए जिन्होंने मुख्य रूप से मिलकर गुट निरपेक्ष आंदोलन को पूरा मूर्त रूप दिया। गुट निरपेक्ष आंदोलन, ठीक है, और 1961 बेलग्रेड, ये आप ध्यान रखिएगा। बाकी इसमें क्या सिद्धांत है इसकी चर्चा तो भी हम कर ही लेंगे। 1961 बेलग्रेड से ही स्टार्ट हुआ और हमने ये कहा कि हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, यानी दोनों महाशक्तियों में से किसी भी एक महाशक्ति का हिस्सा नहीं बनेंगे और दोनों के से अपना काम चलाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आप जरूर ध्यान रखेंगे, this is very important point. और इसकी नींव या इसकी जो पड़ गई थी या जहां से बातचीत शुरू हो गई वो 1955 का बांडुंग एफ्रो एशियाई सम्मेलन जो था बांडुंग शहर में, ठीक है। कोई कंफ्यूजन इसमें नहीं होगा। चलिए आइए अब इसके, ये हमारे पास कुछ एक तरह से कह सकते हैं वन लाइनर या ऑब्जेक्टिव टाइप के इंफॉर्मेशन थे जो आपको ध्यान रखने हैं। एट प्रेजेंट ये 120 देशों का एक समूह है जो संयुक्त राष्ट्र संघ के बाद लगभग एक बहुत बड़ा समूह है और जिसमें आज भी ये प्रासंगिक थोड़ा बना हुआ है। क्यों, इसकी भी चर्चा भी थोड़ा आगे करेंगे। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं।
तो पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री ही नहीं वरन उन्होंने भारत की विदेश नीति की आधारशिला भी रखी। इसका यह कारण भी था कि नेहरू के विदेश मंत्रालय अपने पास उन्होंने रखा हुआ था। नेहरू का मानना था, देखिए वो प्रमुख नेताओं हैं जिनकी मैं चर्चा आपसे कर रहा था, कर्नल नासीन, टीटो, सुकार्नो। नेहरू का मानना था कि तत्कालीन विश्व के द्विध्रुवीय स्वरूप के संदर्भ में भारत जैसे विकासशील देशों की नीति दोनों शक्ति खेमों से बराबर दूरी की होनी चाहिए ताकि वो अनायास ही प्रतिद्वंदिता का स्वीकार न हो, शिकार न हो। अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, भारत को यह था कि यह विकासशील देश है और हमें दोनों गुटों से दूरी बनानी पड़ेगी ताकि हम भी प्रतिद्वंदिता का शिकार ना हो जाएं, दुश्मनी का स्वीकार ना हो जाए, क्योंकि हम किसी एक ग्रुप में जाएंगे तो हमारी प्रभुसत्ता, हमारी संप्रभुता कॉम्प्रोमाइज होगी और दूसरा जो समूह है वो हमको दुश्मन समझने लगेगा। और उस समय पूरी दुनिया में रेस टू आर्मामेंट चल रहा था। ध्यान से एक एक वर्ड समझिएगा, रेस टू आर्मामेंट यानी शस्त्रों की दौड़ या शस्त्रीकरण की दौड़, मतलब खूब हथियार जुटाए जा रहे थे। अब एक चीज आप समझिए कि भारत नया नया आजाद हुआ है, उसको गरीबी से बाहर आना है, उसको भुखमरी से बाहर आना है, उसको बहुत सारे अपने अवसंरचना या इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने हैं। अब उसमें शस्त्र खरीद खरीद के अपनी बर्बादी थोड़ी करनी थी। तो हमें इस प्रतिद्वंदिता से बचना था जो अमेरिका और सोवियत संघ में चल रहा था। तो हमें क्या करना चाहिए, दोनों शक्ति खेमों से थोड़ी दूरी बनानी चाहिए। हाँ, एक बात और, इस गुट निरपेक्षता में जवाहरलाल नेहरू और सभी नेताओं ने यह क्लियर किया कि हम तटस्थता नहीं बरत रहे, जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स है इससे तटस्थता या न्यूट्रल नहीं हो रहे, बस थोड़ी दूरी बना रहे हैं। इसका हम ये कर रहे हैं, हम तटस्थ नहीं है, मतलब हमने बोला कि हम तटस्थ नहीं है, हम न्यूट्रल नहीं है। कुछ भी दुनिया में होगा तो एकदम ऐसा नहीं है कि मुंह फेर के बैठे रहेंगे, लेकिन हम अपने निर्णय अपने हिसाब से लेंगे। अगर हम किसी एक खेमे में जाएंगे तो जो भी निर्णय लेना पड़ेगा वो दोनों में से किसी एक खेमों के हिसाब से लेना पड़ेगा। लेकिन अभी हम क्या करेंगे, हमें जैसे निर्णय लेना है लेंगे। जैसे मिस्र पर हमला हुआ तो हमने एक अलग रिएक्शन दिया, दूसरे देशों पर हमला हुआ तो हमने एक और रिएक्शन दिया। तो अलग अलग जो देश होंगे हम उनके अलग अलग जो अंतर्राष्ट्रीय जो परिप्रेक्ष्य बनेगा हम अपने हिसाब से निर्णय लेंगे। तो अब क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि क्या गुट निरपेक्षता का मतलब तटस्थता था? बोलेंगे नहीं, सिर्फ दूरी बना के रखने वाली बात थी और अपने मर्जी से डिसीजन लेने वाली बात थी। संविधान सभा को संबोधित करते हुए नेहरू ने एक बार कहा था कि हम चाहें जिस नीति का भी निर्धारण करें, विदेश नीति के निर्माण की कला यह निर्धारित करने में निहित है कि राष्ट्र के लिए क्या लाभदायक है। बिल्कुल, यानी हमारी विदेश नीति का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहा वो रहा राष्ट्रीय महत्व, यानी कि जो नेशनल इंटरेस्ट है वो सबसे नंबर एक पर रहेगा, ठीक है, और देश की सुरक्षा ये नंबर एक पर रहेगी। तो अगर इन चीजों को देखते हुए जो भी महत्वपूर्ण कदम उठाने होंगे वो Nehru Ki Videsh Niti में शामिल थी और गुटनिरपेक्षता उसका एक प्रमुख अंग था। हम अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव की बात कर सकते हैं, परंतु अंततः सरकार राष्ट्र की बेहतरी के लिए कार्य करती है और कोई भी सरकार ऐसा कोई काम करने का साहस नहीं कर सकती जो अल्पकालिक या दीर्घकालिक रूप से देश के विरुद्ध हो। तो देश के खिलाफ जाकर हम कोई काम नहीं कर सकते, जो भी काम करेंगे अंततः हम देश की भलाई के लिए ही करेंगे और वही इंपॉर्टेंट रूप से जरूरी भी है।
इसी के अनुरूप नेहरू ने तत्कालीन अंतर्राष्ट्रीय वातावरण को ध्यान में रखते हुए गुटनिरपेक्षता की नीति का अनुसरण किया, जो आज तक भारत की विदेश नीति का आधार बना हुआ है। और इसीलिए हमने क्या किया, नॉन अलाइन मूवमेंट, गुटनिरपेक्षता, यानी दोनों महाशक्तियों से, मतलब दोनों महाशक्तियों से, दोनों महाशक्तियों से उचित दूरी, ठीक है, और किसी भी किसी भी, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, नोट करते चलिएगा, किसी भी सैन्य गुट का, सैन्य गुट का सदस्य न होना। कौन कौन से दो सैन्य गुट थे, ध्यान रखिए, कौन कौन से दो सैन्य गुट थे, एक सोवियत संघ और एक अमेरिका। और अगर एक चीज और ध्यान रखिएगा, अगर शीत युद्ध नहीं होता, ये दो गुट नहीं होते, तो शायद ये दो आ, शायद तब ये गुट निरपेक्ष का नीति भी नहीं आती। ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट था, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। तो ये हमने तय कर लिया था। नेहरू शक्ति खेमों से दूर रहकर एक ओर तो शक्ति प्रतिद्वंदिता में नहीं पड़ना चाहते थे, तो दूसरी ओर भारत की आर्थिक, तकनीकी और सैनिक विकास के लिए दोनों खेमों राष्ट्रों से अधिकाधिक सहायता प्राप्त करना चाहते थे। अब आपसे कोई कारण पूछे कि भाई गुटनिरपेक्ष आंदोलन का कारण क्या था, भारत क्यों ऐसा चाहता था, पहला विश्व प्रतिद्वंदिता, आपके सामने क्लियर आ गया है ना, तो विश्व प्रतिद्वंदिता से बचना एक तो कारण ये था कि पूरी दुनिया में जो प्रतिद्वंदिता अमेरिका और सोवियत संघ को लेकर चल रही थी उससे हम बचना चाहते थे। दूसरा, आर्थिक विकास में, आर्थिक विकास में दोनों खेमों का सहयोग प्राप्त करना, सहयोग प्राप्त करना, ठीक, शस्त्रीकरण की दौड़ से बचना, दौड़ से बचना। चौथा, श्रम प्रभुता को सुरक्षित रखना। ये सब इंपॉर्टेंट कारण हैं, जो कारण आप बहुत आसानी से पॉइंट्स में मेंशन कर सकते हैं अपने आंसर्स को लिखते समय। मैं जानबूझ के मेंशन आपके सामने इसलिए लिखता हूं कि साथ साथ में आप भी रिवाइज करें, बोले तो पॉइंट्स आपके यहां से क्लियर हो। तो वो चाहते थे कि दोनों खेमों से ज्यादा से ज्यादा हमको लाभ मिल सके, जिससे हम अपने आर्थिक विकास या सामरिक विकास या जो भी विकास करना है कर सकें।
नेहरू द्वारा प्रतिपादित गुटनिरपेक्षता की नीति का आशय अलगाववाद से नहीं किया जाना चाहिए, मैंने बताया। ऐसा नहीं था कि हम पूरी दुनिया से अलग होना चाहते थे, ऐसा नहीं था कि हम हर चीज से तटस्थ होना चाहते थे, बस हम अपने निर्णय स्वयं लेना चाहते थे। अलगाववादी नीति का आशय होता है कि राष्ट्र अपने को विश्व घटनाक्रम से अलग कर ले, हम अपने आप को वर्ल्ड पॉलिटिक्स से अलग कर लें, ऐसा संभव नहीं था। हम भी संयुक्त राष्ट्र संघ के मेंबर थे, हम भी चाहते थे कि दुनिया में क्या हो रहा है होता रहे और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस। हम तो शीत युद्ध के दौरान भी जो कोल्ड वॉर चल रहा था, बार बार कोशिश करते थे कि दोनों महाशक्तियों में मध्यस्थता का काम करें, जो शस्त्रों की दौड़ हो रही है उसका विरोध करते थे, इस युद्ध की समाप्ति का दौड़ का विरोध करते थे। तो भारत की हमेशा से नीति रही, शांति सद्भाव वाली नीति तो हमारी थी ही। जबकि नेहरू द्वारा प्रतिपादित गुटनिरपेक्षता की नीति का आशय मात्र इतना था कि भारत किसी भी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर अपनी नीति निर्धारण उसके गुण अवगुण के आधार पर करेगा। यह होती है संप्रभुता। नेहरू कहते थे कि हम गुटनिरपेक्षता का मतलब अलगाववाद से नहीं है, गुटनिरपेक्षता का मतलब है कि जो भी मुद्दे आएंगे हम उसका गुण अवगुण देखकर उस पर निर्णय करेंगे। आगे बात समझ में अब तक क्लियर है। 1961 से शुरू हुआ, बांडुंग सम्मेलन से इसका बीजारोपण हुआ। टीटो नार्स टीटो नासिर, सुकार्नो, जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं ने इसकी शुरुआत करी। इसका मतलब था कि दोनों महाशक्तियों के गुटों से दूर रहना, किसी भी सैन्य शक्ति में शामिल न होना, ताकि हम ज्यादा से ज्यादा अधिकाधिक लाभ दोनों गुटों से प्राप्त कर सकें, विश्व की जो प्रतिद्वंदिता है, जो दुश्मनी है, उससे बच सकें, शांतिपूर्ण तरीके से अपना विकास कर सकें। तो ये और जो भी मामला सामने दुनिया में आए, एक ये पॉइंट ध्यान रखिएगा कि गुटनिरपेक्षता का मतलब ये बिल्कुल नहीं था कि हम तटस्थ या अलगाववाद की नीति अपनाएंगे। इसका मतलब बस इतना था कि जो कुछ भी मामला आएगा हम उसके मेरिट पर डिसाइड करेंगे कि हमको क्या करना है। हम इसलिए नहीं करेंगे कि हम चीन के हम अमेरिका के पीछे हैं तो अमेरिका जो कहे वो मान लेंगे और सोवियत संघ के पीछे जो है वो सोवियत संघ कहे तो मान लेंगे, ऐसा नहीं है। वर्तमान में ये 120 देशों का समूह है और आज भी प्रासंगिक बना हुआ। आज क्यों प्रासंगिक है? क्योंकि आज हमारे लिए एक तो दो बात है। देखिए, एक तो गुटनिरपेक्षता के जब भी नाम आता है भारत का नाम आता है कि भारत ने इसको लगभग लीड किया था, तो दुनिया की वर्ल्ड पॉलिटिक्स में नीति निर्धारक बनने में भारत का एक एग्जाम्पल सेट करता है, इसलिए हम इसको जिंदा रखना चाहते हैं। दूसरा, आज भी भले ही दो शक्तियां नहीं है अमेरिका और सोवियत संघ, लेकिन बहुत सारी शक्तियों में शीत युद्ध देखा जा रहा है। चीन और अमेरिका जैसी महाशक्तियां बनी हुई हैं, रूस अभी भी प्रतिद्वंदिता करता है। तो हम आज भी ये संकेत देते हैं कि हम किसी एक गुट के पीछे नहीं भागेंगे, हम आज भी किसी एक महाशक्ति के मोहताज नहीं है, हम आज भी किसी एक महाशक्ति के कहने पर अपने निर्णय नहीं लेंगे। So it is a kind of, you know, a, a symbolic indication that yes, we are still a NAM member, we are still not going to compromise our sovereignty, and still we are going to, we have a power and we have a vision to lead the nation, uh, world. कि आज भी हम नैम का मेंबर हैं और नैम यही मानेगा कि हम कभी किसी महाशक्ति का गुट का मेंबर नहीं है, इसलिए आज भी प्रासंगिक बना हुआ है। और कई सारे नए देश जो उभर के आ रहे हैं उनके लिए अच्छा मंच भी प्रोवाइड करता है, जो सत्ता के वैकल्पिक केंद्र वाली बात चलती है उसमें भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
ठीक है, नेहरू एशिया और अफ्रीका में किसी प्रकार के सैनिक खेमे की स्थापना के विरुद्ध थे और इसे नौ उपनिवेश का बात का प्रतीक मानते थे। बिल्कुल ठीक बात। अगर मान लीजिए सोवियत संघ या अमेरिका किसी एक गुट का हम हिस्सा बनते तो उनके सैनिक खेमे के अड्डे बनाने पड़ते, उनके हथियार को रखने, जैसे अमेरिका का यूज करता था, जैसे पाकिस्तान का यूज अमेरिका करता था। और भारत चाहता था कि एशिया में ऐसा कोई अड्डा ना बने, शांतिपूर्ण माहौल बना रहे। इसी प्रकार वो रंग भेदभाव के भी विरोधी थे। नेहरू के नेतृत्व में भारत ने विश्व भर में उपनिवेशवाद और रंग भेदभाव का विरोध किया। उपनिवेशवाद मतलब कॉलोनिज्म, कोई देश दूसरे को गुलाम बनाए, चाहे वो वैचारिक रूप से हो चाहे वो सैनिक रूप से हो, नेहरू उसका विरोध किया करते थे। गुटनिरपेक्षता में सब शामिल भी रहता था और रंग के हिसाब से जो भेदभाव होता था उसके भी विरोधी थे, इसलिए अफ्रीकन कंट्रीज से काफी अच्छा सपोर्ट भी मिलता था। ये विदेश नीति का हमारे महत्वपूर्ण हिस्सा था। तत्कालीन विश्व के तमाम उपनिवेशवाद और रंग भेदभाव विरोधी संघर्षों का नेहरू ने समर्थित किया। तो उस समय जो भी रंग भेदभाव चल रहा था, गोरे काले का भेद या अगर कहीं गुलामी वाला सिस्टम चल रहा था, उसका भारत ने विरोध किया। संयुक्त राष्ट्र महासभा गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन में तीसरी दुनिया के राष्ट्रों की ओर से नई अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की, अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की मांग भी की गई। तो पूरी दुनिया में जो ये छोटे छोटे नए उदित देश थे, भारत जैसे देश थे, उन्होंने नई आर्थिक व्यवस्था की भी बात की। उन्होंने कहा कि ये जो दो महाशक्तियां लड़ रही हैं इससे अलग एक व्यवस्था बननी भी चाहिए। यानी उस समय जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हावी था उससे अलग विचारों को एक्सप्रेस करना या उसको प्रमोट करना, ये सबसे बड़ा इनका एक ध्येय लेके गुटनिरपेक्ष आंदोलन का या नॉन अलाइन मूवमेंट का चल रहा था, जिस पर हमेशा ध्यान रखनी पड़ेगी। तो I hope कि ये जो पूरा नॉन अलाइन मूवमेंट का पूरा कंसेप्ट है आपको समझ में आया होगा। गुटनिरपेक्ष यानी दोनों गुटों से उचित दूरी बनाकर रखी जाए, किसी एक गुट का हिस्सा न बना जाए। दूसरा ये कि इसका मतलब तटस्थता या अलगाववाद नहीं था, हर चीजों का निर्णय अपने हिसाब से लेने का था। विश्व की जो प्रतिद्वंदिता या लड़ाई दुश्मनी थी उससे अलग रहना, शांतिपूर्ण माहौल में सबका सहयोग लेते हुए अपना विकास करना, यह गुटनिरपेक्ष आंदोलन की मूल भावना थी। इसमें कोई डाउट, कोई समस्या अगर आपको आ रही हो तो अभी कमेंट बॉक्स में बताइए, और सब कुछ समझ में आ रहा हो तो भी फीडबैक बता दीजिएगा। एक और बात का ध्यान रखिए कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप इसकी वेबसाइट, ऐप या आप यूट्यूब मंच कहीं पर आकर बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपसे कोई पेड सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं बोलेगा। यहाँ पर आपको कभी भी कोई डिस्काउंट ऑफर, कूपन कोड की जरूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल निःशुल्क अपनी शिक्षा जारी रख सकते हैं और अपने आप को अच्छे नंबरों से पास करने में मदद कर सकते हैं निःशुल्क रूप से। अब मान लीजिए आप अगर आप CBSE, English Hindi medium, UP, Bihar board, competition कोई भी तैयारी कर रहे हैं तो आप किसी माध्यम से आइए और बिना किसी डिस्काउंट ऑफर, बिना किसी कूपन कोड के 100% फ्री में पढ़ाई करिए, ठीक है। और हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई बुक्स और बुक्स की भी हमने लिंक दी हुई है, उसको आप जरूर खोल के पढ़ सकते हैं और अपनी पढ़ाई को आसान बना सकते हैं। हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, इनसे भी जुड़िए और सारे नए अपडेट्स पाते रहिए, सारी नई जानकारियां लेते रहिए। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले कंसेप्ट के साथ। तब तक खूब मन लगा के पढ़िए। टेक केयर, बाय बाय।